धनावड़ में बदमाशों ने रामदेव मूर्ति को किया खंडित, लोगों में आक्रोश। कस्बे के प्रजापत मोहल्ले स्थित बाबा रामदेव मूर्ति को असामाजिक तत्वों ने खंडित कर दिया है। घटना की जानकारी मिलते ही समिति सदस्य व आसपास के लोग मंदिर परिसर में एकत्रित हुए, रोष जताया। बाबा रामदेव मंदिर समिति सदस्यों ने घटना की जानकारी कोलवा पुलिस को दी। सूचना पर एएसआई प्यार सिंह ने घटना स्थल का मुआवजा करते हुए ग्रामीणों से घटना की जानकारी ली। पुलिस घटना की जांच में जुट गई है। समिति अध्यक्ष लालू ककरोड़ा ने बताया कि कस्बे में रामदेव बाबा का मंदिर स्थित है। यहाँ पर आसपास के ग्रामीण प्रतिदिन पक्षियों को दाना पानी व पूजा अर्चना करने के लिए आते हैं। प्रतिदिन की भांति मंदिर पहुंचे तथा पक्षियों को दाना पानी देने की बात मंदिर में दर्शन के लिए पहुंचे तो देखा कि मूर्ति के दायां हाथ का पंजा टूटा हुआ था, जिसकी जानकारी गांव वालों को दी। जानकारी देने के बाद ग्रामीण मंदिर पर एकत्रित हो गए तथा असामाजिक तत्वों की इस करतूत का आक्रोश व्यक्त किया। संभवतः किसी असामाजिक तत्व ने देर रात वारदात को अंजाम दिया है। ग्रामीणों ने कोलवा थाना पुलिस से उक्त वारदात की जांच कराते हुए दोषियों को शीघ्र गिरफ्तार करने की मांग की है। इस मूर्ति को खंडित हुए कई दिन हो गए, जिसको लेकर अब मामला गरमाने भी लगा है। गौरतलब है कि ऐसा ही मामला अलवर जिले के रैणी क्षेत्र के उकेरी गांव में भी है, जहां गोरखनाथ के मंदिर में गोरखनाथ जी की मूर्ति को खंडित कर दिया गया है, जिसको लेकर आज नाथ समाज की बड़ी सभा भी आयोजित हो रही है।